Welcome back everyone, welcome to civil services study. ये प्रैक्टिस सेट नंबर 211 है। ये टेस्ट सीरीज स्टेट पीसीएस के लिए चल रही है, खासकर यूपी पीसीएस के लिए। और इसमें हम ट्वेल्थ क्लास की हिस्ट्री की एनसीईआरटी को कवर कर रहे हैं। अगला जो टॉपिक है वो हमारा है प्रशासनिक संगठन और सामाजिक तथा सांस्कृतिक नीति। और ये जो सीरीज़ है इम्पोर्टेंट है दूसरे स्टेट के पीसीएस के लिए भी, क्योंकि जीएस सबकी सेम ही रहती है, जैसे कि उत्तराखंड पीसीएस हो गया, बीपीएससी हो गया, एमपीपीएससी हो गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक से जितने भी प्रश्न निकलेंगे उनको हम बनाएंगे, और ये सीरीज़ इंपॉर्टेंट है उन लोगों के लिए जो एनसीईआरटी की किताबों को नहीं पढ़ते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ पर, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन यहाँ पर कौन सा इसमें सही होगा? अंग्रेजों के द्वारा भारत में अठारह सौ अट्ठावन के बाद आधुनिकीकरण की नीति को छोड़ दिया गया, क्या ये बात सत्य है? अठारह सौ अट्ठावन के बाद अंग्रेजों ने जातिवाद तथा सांप्रदायिकता को बढ़ावा दिया भारत में। बिल्कुल ये करेक्ट है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने आधुनिकीकरण की नीति को अठारह सौ अट्ठावन के बाद धीरे धीरे छोड़ दिया, क्योंकि भारतीय अपने समाज के आधुनिकीकरण तथा अपनी संस्कृति पर जोर देने की दिशा में बढ़े। भारतीयों ने मांग की कि उन पर स्वतंत्रता, समानता और राष्ट्रीयता के आधुनिक सिद्धांत के अनुसार शासन किया जाए। और अंग्रेजों ने सुधारकों को, सुधारक कौन? जो भारतीय समाज सुधारक थे, उनको अपना समर्थन देना बंद कर दिया और धीरे धीरे अंग्रेजों ने समाज के कट्टरपंथियों का पक्ष लेना शुरू किया और उन्होंने जातिवाद और सांप्रदायिकता को भी बढ़ावा दिया। तो दोनों के दोनों कथन सत्य हैं, सी है इसका आंसर। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारत में सबसे पहले इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना किस जगह हुई? रुड़की में, ठीक है, बी है इसका आंसर। वर्तमान में उत्तराखंड में है रुड़की, आईआईटी रुड़की। तो देश में सबसे पहले इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना हुई अठारह सौ सैंतालीस में रुड़की में। क्वेश्चन नंबर थ्री पर आ जाइए। औपनिवेशिक काल में अधोगामी निष्पंदन सिद्धांत यानी डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी का संबंध किससे था? रेलवे, न्याय प्रणाली, भू राजस्व या शिक्षा? रेलवे नहीं है, न्याय प्रणाली नहीं है, बताइए भू राजस्व या शिक्षा? इसका आंसर है शिक्षा, ऑप्शन नंबर डी। तो औपनिवेशिक काल में शिक्षा पर खर्च की कमी को पूरा करने के लिए ब्रिटिश अधिकारियों ने तथाकथित अधोगामी निस्यंदन सिद्धांत या नीचे की ओर छन जाने के सिद्धांत यानी डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी का सहारा लिया। चूँकि शिक्षा के मद में दी गई धनराशि के द्वारा मुट्ठी भर लोगों को ही शिक्षित किया जा सकता था, इसलिए यह तय हुआ कि उसे उच्च और मध्यम वर्गों के थोड़े से लोगों से आशा की जाती थी कि वे जनसाधारण को शिक्षित करने और उनके बीच आधुनिक विचारों का प्रचार करने का काम अपने ऊपर लेंगे।
इन सभी टेस्ट की फुल टेस्ट पीडीएफ सीरीज प्राप्त कर सकते हैं आप Paid Telegram Group से जुड़कर, ये नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। भारत की स्वतंत्रता से पहले अंग्रेजी सरकार द्वारा आधुनिक शिक्षा के प्रसार के मुख्य उद्देश्य क्या थे? देश की आज़ादी से पहले जो अंग्रेज़ थे या ब्रिटिश सरकार जो थी, भारत में आधुनिक शिक्षा का प्रसार क्यों कर रही थी, क्या उसके कारण थे? पहला है भारतीय लोगों को आधुनिक बनाना ताकि वे राजनीतिक गतिविधियों में भाग ले सकें, प्रशासनिक खर्च कम करने के लिए, भारत में ब्रिटिश वस्तुओं के बाजार के विस्तार के लिए। अंग्रेज बिल्कुल ये नहीं चाहेंगे कि भारतीय लोगों को आधुनिक बनाया जाए ताकि वो राजनीतिक गतिविधियों में भाग लें, तो गलत है पहला स्टेटमेंट। प्रशासनिक खर्च को कम करने के लिए दूसरा वाला सही है, भारत में ब्रिटिश वस्तुओं के बाजार के विस्तार के लिए, तो दो और तीन यहाँ पर सही है, तो बी है इसका आंसर। देखिए, ब्रिटिश औपनिवेशिक काल में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य कारण था प्रशासन का खर्च कम करना, और इसके लिए ब्रिटिश सरकार शिक्षित भारतीयों की संख्या बढ़ाना चाहती थी, जिससे प्रशासन और बढ़ते ब्रिटिश व्यावसायिक प्रतिष्ठानों के छोटे कर्मचारियों की बढ़ी हुई ज़रूरतों को पूरा किया जा सके। शिक्षित भारतीय अपेक्षाकृत सस्ते पड़ते थे। अंग्रेजों की शिक्षा नीति का एक अन्य प्रयोजन इस धारणा से निकलता, निकला था कि शिक्षित भारतीय इंग्लैंड में बनी वस्तुओं के बाजार का भारत में विस्तार करेंगे और अंत में पाश्चात्य शिक्षा भारतीय जनता को ब्रिटिश शासन स्वीकार करने के लिए प्रेरित करेगी। पाश्चात्य शिक्षा यानी पश्चिमी शिक्षा। पांचवा प्रश्न है, ब्रिटिश काल में किस एक्ट में विद्वान भारतीयों को बढ़ावा देने तथा देश में आधुनिक विज्ञानों के ज्ञान को प्रोत्साहित करने के सिद्धांत को शामिल किया गया? अठारह सौ बयानवे का इंडियन काउंसिल एक्ट, 1833 का चार्टर एक्ट, 1813 का चार्टर एक्ट या अठारह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। किस एक्ट के द्वारा विद्वान भारतीयों को बढ़ावा देने तथा देश में आधुनिक विज्ञानों के ज्ञान को प्रोत्साहित करने के सिद्धांत को शामिल किया गया? 1813 का चार्टर एक्ट है, बी है इसका आंसर। चारों के चारों चार्टर इंपॉर्टेंट। सबसे ज़्यादा प्रश्न 1813 के, 1833 के और अठारह सौ तिरपन के चार्टर से बनते हैं। तो 1813 के चार्टर एक्ट में विद्वान भारतीयों को बढ़ावा देने तथा देश में आधुनिक विज्ञानों के ज्ञान को प्रोत्साहित करने का सिद्धांत शामिल किया गया और इस एक्ट के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी को इस उद्देश्य के लिए एक लाख रुपए खर्च करने का निर्देश दिया गया, मगर 1823 तक कंपनी के अधिकारियों ने इस काम के लिए यह तुच्छ रकम भी नहीं दी, ये एक लाख रुपए भी नहीं दिए। एक प्रश्न बड़ा बनता है ऐसे एग्जाम्स में कि किस एक्ट के द्वारा शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च करने की बात कही गई थी। बहुत बार पूछा गया एग्जाम्स में, एसएससी में पूछा, बैंक में पूछा, रेलवे में पूछा, यूपीएससी में पूछा। तो ये 1813 का चार्टर है, ठीक है, लेकिन रकम ये नहीं दी गई।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। भारत में संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की? इसका आंसर है Jonathan Duncan, option number A. तो जोनाथन डंकन ने सत्रह सौ इक्यानवे में हिंदू कानून और दर्शन के अध्ययन के लिए वाराणसी में संस्कृत कॉलेज स्थापित किया। कई बार एग्जाम में पूछा गया है प्रश्न। ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य था नरबलि प्रथा पर रोक। प्रमुख उद्देश्य पूछ रहा है। सती प्रथा पर रोक, विधवा पुनर्विवाह, बाल विवाह पर रोक। ठीक है, सी इसका आंसर है। तो ब्रिटिश सरकार ने ईश्वर चंद्र विद्यासागर और अन्य सुधारकों द्वारा विधवा पुनर्विवाह के पक्ष में लगातार चलाए गए आंदोलन के कारण अठारह सौ छप्पन में हिंदू विधवाओं के पुनर्विवाह के लिए कानून पास किया। किसने अठारह सौ इकहत्तर में कलकत्ता में मदरसा की स्थापना की? सत्रह सौ इक्यासी है, सॉरी, कलकत्ता में मदरसा वॉरेन हेस्टिंग। तो सत्रह सौ इक्यासी में वॉरेन हेस्टिंग ने मुस्लिम कानून और संबद्ध विषयों के अध्ययन और पढ़ाई के लिए कलकत्ता में मदरसा स्थापित किया, जिसका उद्देश्य कंपनी की अदालतों में न्याय प्रशासन के लिए योग्य भारतीय नियमित रूप से मिल सकें। ठीक है, जिसका उद्देश्य क्या था? कंपनी की अदालतों में न्याय प्रशासन के लिए जो योग्य भारतीय हैं वो नियमित रूप से मिल सकें। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। उन्नीसवीं सदी में भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार में किन का महत्वपूर्ण योगदान रहा? प्रबुद्ध भारतीयों का, ईसाई धर्म प्रचारकों का, ब्रिटिश सरकार का। भारत में आधुनिक शिक्षा का प्रसार करना है, उन्नीसवीं सदी का समय है। महत्वपूर्ण योगदान प्रबुद्ध भारतीयों का, ईसाई धर्म प्रचारकों का और ब्रिटिश सरकार खुद भी। तो सारे के सारे करेक्ट हैं। डी है इसका आंसर वन टू थ्री। देखिए, उन्नीसवीं सदी में अंग्रेज भारत में आधुनिक शिक्षा आरंभ करने में अधिक सफल रहे। आधुनिक शिक्षा के प्रसार में ब्रिटिश सरकार, ईसाई धर्म प्रचारक और बड़ी संख्या में प्रबुद्ध भारतीयों ने इस कार्य में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। नर बलि प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून किसके शासनकाल में बनाया गया? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नर बलि प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून किसके शासनकाल में बनाया गया? Lord Hardinge, option number B है इसका आंसर। तो शिशु हत्या को रोकने के लिए कानून रोकने के संबंध में कानून सत्रह सौ पचानवे और अठारह सौ दो में बनाए गए, मगर उन्हें सख्ती से विलियम बेंटिक और लॉर्ड हार्डिंग ने ही लागू किया। लॉर्ड हार्डिंग ने नरबलि प्रथा को ख़त्म करने के लिए भी कानून बनाया। यह जो प्रथा थी वो गोंड नाम की आदिम जनजाति में प्रचलित थी।
एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किसने किया? लॉर्ड विलियम बेंटिक। ठीक है, प्रयासरत थे इसमें राजा राम मोहन राय। दोनों तरह से प्रश्न बनते हैं एग्जाम्स में। तो विलियम बेंटिक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को कान, गैर कानूनी घोषित कर दिया। विलियम बेंटिक ने घोषणा की कि पति की चिता पर विधवा के जल मरने की कार्यवाही में जो भी सहयोगी होंगे उन्हें भी अपराधी माना जाएगा। एक और इम्पोर्टेंट प्रश्न है, भारत में नागरिक सेवा या सिविल सेवा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो उसे ही कहा जाता है जिसको पुलिस सेवा का जन्मदाता कहा जाता है, यानी Lord Cornwallis. Option number A है इसका आंसर। तो नागरिक सेवा या सिविल सेवा का जन्मदाता लॉर्ड कॉर्नवालिस था। कंपनी की नागरिक सेवा या सिविल सेवा उस समय संसार में सबसे अधिक भुगतान पाने वाली सेवा थी। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। भारत सरकार ने 1833 में किसकी अध्यक्षता में भारतीय कानूनों को संहिताबद्ध करने के लिए एक विधि आयोग यानी लॉ कमीशन का गठन किया? James Prinsep, Lord Macaulay, William Bentinck या फिर एल्फिस्टन? क्या है इसका आंसर? इसका आंसर है Lord Macaulay, option number D. तो ब्रिटिश सरकार ने 1833 में, ये एक चार्टर भी है, लॉर्ड मैकाले के नेतृत्व में भारतीय कानूनों को संहिताबद्ध करने के लिए एक विधि आयोग यानी लॉ कमीशन नियुक्त किया। उसके परिश्रम के फलस्वरूप भारतीय दंड संहिता यानी इंडियन पीनल कोड, पश्चिमी देशों से लाई गई दीवानी प्रक्रिया और दंड प्रक्रिया संहिताएँ और कानूनों की अन्य संहिताएँ आईं और अब सारे देश में एक ही प्रकार के कानून लागू हो गए पूरे भारत में, और उन्हें न्यायालयों की समरूप प्रणाली के जरिए लागू किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो कथन यहाँ पर कौन सा इसमें सही होगा? रूढ़िवादी दृष्टिकोण वाले ब्रिटिश अफसर भारतीय दर्शन और संस्कृति की निंदा करते थे। 1800 तक आने वाला नया दृष्टिकोण भारतीय समाज और संस्कृति का प्रशंसक था। देखिए उल्टा कर दीजिए, प्रशंसा ऊपर जाएगी, निंदा नीचे आएगी। रूढ़िवादी दृष्टिकोण वाले जो ब्रिटिश अफसर थे वो भारतीय दर्शन और संस्कृति की निंदा नहीं करते थे। 1800 तक आने वाला नया दृष्टिकोण भारतीय समाज और संस्कृति का प्रशंसक नहीं था, आलोचक था। तो कोई भी सही नहीं है, डी है इसका आंसर, उपरोक्त में से कोई नहीं। देखिए दोनों के दोनों कथन असत्य हैं। 18वीं सदी में यूरोप में चिंतन की नई लहरों का पुराने दृष्टिकोण से टकराव हुआ। पुराने दृष्टिकोण को रूढ़िवादी या परंपरागत दृष्टिकोण कहा जाता था। यह दृष्टिकोण भारत में यथासंभव कम से कम परिवर्तन करने का पक्षपाती था।
शुरुआत में इस दृष्टिकोण के प्रतिनिधि वॉरेन हेस्टिंग और प्रसिद्ध लेखक तथा सांसद एडमंड बर्क थे। वे भारतीय दर्शन और संस्कृति की इज़्ज़त करते थे तो पहला वाला गलत हो गया। उन्होंने प्रस्ताव दिया कि कुछ पश्चिमी विचारों और रिवाजों को लागू करना ज़रूरी हो सकता है, किंतु उन्हें बड़ी सावधानी पूर्वक धीरे धीरे लागू किया जाए। उन्होंने महसूस किया कि व्यापक या जल्दबाजी में किए गए परिवर्तन देश में तीव्र प्रतिक्रिया उत्पन्न करेंगे। 1800 तक रूढ़िवादी दृष्टिकोण की जगह पर बड़ी तेज़ी से नया दृष्टिकोण आने लगा था, जो भारतीय समाज और संस्कृति का कटु आलोचक था। तो गलत है दूसरा वाला। भारतीय सभ्यता को गतिहीन कहकर उसकी निंदा की गई और उसे घृणा की दृष्टि से देखा जाने लगा। तो दोनों के दोनों गलत हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर आ जाइए। अठारह के बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीय समाज और संस्कृति में हस्तक्षेप की नीति के अपनाने के प्रमुख कारण थे। ब्रिटिश औद्योगिक हितों की पूर्ति के लिए अठारहवीं, उन्नीसवीं सदी के दौरान ब्रिटेन तथा यूरोप में नए विचारों का प्रसार करने के लिए भारतीयों द्वारा सशस्त्र विद्रोह। देखिए 1813 के बाद ब्रिटिश सरकार द्वारा भारतीय समाज और संस्कृति में हस्तक्षेप किया गया। हस्तक्षेप की नीति अपनाई गई। यह नीति क्यों अपनाई गई? क्या भारतीय सशस्त्र विद्रोह कर रहे थे उस समय? नहीं, इस समय तक सशस्त्र विद्रोह था ही नहीं। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन में एक विद्रोह होगा। उसके बाद भारतीय क्रांतिकारी एक्टिवेट होंगे, चौरी चौरा घटना होगी, काकोरी डकैती होगी, सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंका जाएगा। फिर अंततः 8 अगस्त 1942 आते आते भारत छोड़ो आंदोलन शुरू होगा, करो या मरो का नारा दिया जाएगा गांधी जी के द्वारा। ठीक है, तो इस समय तक ये नहीं था, तो तीसरा वाला हटा दीजिए, बाकी पहला सही है दूसरा सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा केवल एक और दो। तो केवल कथन एक और दो सत्य हैं। और ये बड़ी सी एक्सप्लेनेशन है, आप इसको पढ़ सकते हैं पॉज मार के या पीडीएफ से। चलिए अब अगले प्रश्न पर आ जाइए सीधे। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। उन्नीसवीं सदी में अंग्रेजों द्वारा आधुनिक प्रशासन की व्यवस्था ब्रिटिश व्यापार और उद्योग की सुरक्षा के लिए की गई। 1813 तक अंग्रेजों ने देश के धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक सांस्कृतिक जीवन में अहस्तक्षेप की नीति अपनाई। कौन सा सत्य है इसमें? 1813 तक अंग्रेजों ने भारत के धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन में अहस्तक्षेप की नीति अपनाई क्या? बताइए कौन सा सही है इसमें? देखिए दोनों के दोनों कथन करेक्ट हैं, ठीक है, लेकिन इसके बाद जो अंग्रेज़ थे भारत के, भारतवासियों के आर्थिक, सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक चीज़ों में घुसने लगे। उसी का परिणाम था अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह। तो अंग्रेज़ अधिकारियों ने भारतीय अर्थव्यवस्था का पुनर्गठन और विनियमन ब्रिटिश व्यापार और उद्योगों के हितों में किया और व्यवस्था और सुरक्षा के लिए आधुनिक प्रशासन व्यवस्था की स्थापना की। अंग्रेज़ों ने 1813 तक भारतीयों के धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक जीवन में अहस्तक्षेप की नीति अपनाई। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर आ जाइए। भारत में ब्रिटिश राज के दौरान विधि प्रणाली के संबंध में नीचे कुछ कथन दिए हैं, कौन सा इसमें सही होगा? देखिए, भारतीय विधि प्रणाली उच्च जाति और नीची जाति के लोगों के बीच भेदभाव करती थी। अंग्रेज़ों के खिलाफ दीवानी और फौजदारी मुकदमों की सुनवाई केवल यूरोपीय जज ही कर सकता था। आधुनिक न्याय प्रणाली काफ़ी खर्चीली थी। आधुनिक न्याय प्रणाली तब भी खर्चीली थी, आज भी खर्चीली है। अंग्रेज़ों के खिलाफ फौजदारी मुकदमों की सुनवाई केवल यूरोपीय जज कर सकता था, दीवानी में भारतीय भी कर सकता था। तो गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट। भारतीय विधि प्रणाली ऊँची जाति और नीची जाति के लोगों के बीच भेदभाव करती थी, ये गलत है। पहला और दूसरा गलत है, केवल तीसरा वाला ही सही है। तो पहला वाला सत्य है क्योंकि अंग्रेजी राज के दौरान भारतीय विधि प्रणाली कानून के सम्मुख समानता की अवधारणा पर आधारित थी, अर्थात जाति, कौमा, धर्म या वर्ग के आधार पर बिना किसी भेदभाव के एक ही कानून सभी पर लागू होता था और इसके पहले की न्याय प्रणाली जातिगत भेदभाव पर आधारित थी, ठीक है, ना कि भारतीय विधि प्रणाली। तो गलत है पहला स्टेटमेंट। दूसरा वाला भी गलत है क्योंकि भारत में यूरोप वासियों और उनके वंशजों के लिए अलग अदालत तथा अलग कानून थे। उनके खिलाफ फौजदारी मुकदमों की सुनवाई केवल यूरोपीय जज कर सकते थे, भारतीय जज नहीं। जबकि दीवानी मुकदमों की सुनवाई यूरोपीय और भारतीय दोनों जज कर सकते थे। तो दूसरा वाला गलत है, तीसरा वाला सही है। आधुनिक न्याय प्रणाली काफ़ी खर्चीली थी क्योंकि कोर्ट फीस का भुगतान करना पड़ता था, वकील करने पड़ते थे और गवाहों के खर्च को पूरा करना होता था और आज तक खर्चीली है ये। बड़ा ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है, भारत में सबसे पहले हाई कोर्ट की स्थापना किन जगहों पर की गई? मद्रास में, बम्बई में और कलकत्ता में। एक तीन चार, इसका आंसर है सी। तो भारत में सदर दीवानी अदालत और सदर निजामत अदालत की जगह अठारह सौ पैंसठ में कलकत्ता, मद्रास और बम्बई में उच्च न्यायालय या हाई कोर्ट स्थापित किए गए। तो पहली बार भारत में हाई कोर्ट कब स्थापित किए गए, किन जगहों पर किए गए और पहली बार सुप्रीम कोर्ट, इन दोनों चीज़ों को याद रखिएगा, दोनों से प्रश्न बनते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर आ जाइए। भारत में दीवानी और फौजदारी कचहरियों के श्रेणीबद्ध संगठन के जरिए न्याय प्रदान करने की नई व्यवस्था का आरंभ, नई व्यवस्था का आरंभ किसके द्वारा किया गया? Lord Clive, William Bentinck, Warren Hastings, Cornwallis. Bharat में दीवानी और फौजदारी कचहरियों के श्रेणीबद्ध संगठन के जरिए न्याय प्रदान करने की नई व्यवस्था का आरंभ किसके द्वारा किया गया? वॉरेन हेस्टिंग। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। तो दीवानी और फौजदारी कचहरियों के श्रेणीबद्ध संगठन के जरिए न्याय प्रदान करने की नई व्यवस्था को वॉरेन हेस्टिंग ने आरंभ किया, मगर कॉर्नवालिस ने इसे सुदृढ़ बनाया। तो ऊपर आरंभ या प्रारंभ करके ही पूछा है, ठीक है, शुरू किया या आरंभ किया, प्रारंभ किया, तो वॉरेन हेस्टिंग है। तो सुदृढ़ तरीके से इसको सुचारू रूप से चलाया तो वहाँ आंसर बदल जाएगा, वहाँ हो जाएगा कॉर्नवालिस, वही जो भारत में सिविल सेवा का पिता है, पुलिस सेवा का पिता है। कॉर्नवालिस ने हर जिले में एक दीवानी अदालत कायम की, जिसका प्रमुख दीवानी जज, सॉरी जिला जज होता था, जो नागरिक सेवा का सदस्य होता था। और इस तरह कॉर्नवालिस ने दीवानी जज और कलेक्टर के ओहदों को अलग-अलग कर दिया। किसने कलेक्टर और जिला, किसने दीवानी दीवानी जज और कलेक्टर के ओहदों को अलग-अलग कर दिया? कॉर्नवालिस ने। बीसवां प्रश्न, लॉर्ड वेलेजली ने 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज किस उद्देश्य हेतु खोला था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अभी यूपीएससी सिविल सेवा में पूछा था, वर्ष 2022 में पूछा था या, या 23 में पूछा था, किसी एक वर्ष पूछा था। क्यों खोला था? भारतीय सेना के प्रशिक्षण के लिए, सिविल सेवाओं के युवाओं के प्रशिक्षण के लिए, भारतीय धर्म ग्रंथों के अनुवाद के लिए, या भारतीयों को विज्ञान एवं तकनीकी शिक्षा प्रदान करना चाहता था वो। लॉर्ड वेलेजली ने 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज जिस उद्देश्य से खोला था वो है सिविल सेवाओं के युवाओं को प्रशिक्षण देना चाहता था वो। तो लॉर्ड वेलेजली ने 1800 में नागरिक सेवा में आने वाले युवाओं, युवा लोगों के प्रशिक्षण के लिए कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज खोला। कंपनी के निदेशकों ने उसकी कार्यवाही को पसंद नहीं किया और 1806 में उसने कलकत्ता के कॉलेज की जगह इंग्लैंड में हेलीबरी में अपने ईस्ट इंडिया कॉलेज में प्रशिक्षण का काम आरंभ किया। कॉर्नवालिस के समय भारतीय नागरिक सेवा में भारतीयों को बड़ी सख्ती से पूरी तरह अलग रखा जाता था, किंतु अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के द्वारा यह कानूनी व्यवस्था लागू की गई कि नागरिक सेवा में सारे प्रवेश प्रतियोगी परीक्षाओं के द्वारा किए जाएंगे। इम्पोर्टेंट लाइन है, इम्पोर्टेंट प्रश्न बनेगा इससे।
ठीक है, भारत में पहली बार किस चार्टर एक्ट के द्वारा या किस एक्ट के द्वारा सिविल सेवा परीक्षा में भर्ती किए जाने के लिए प्रतियोगी परीक्षा होगी? कौन सा चार्टर है? अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट, याद रखिएगा। चौथा चार्टर है ये। सबसे ज़्यादा प्रश्न बनते हैं 1813 के, 33 के और तिरपन के चार्टर से। एक और है सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर। एक एक चार्टर के बीच में बीस बीस साल का गैप है। इक्कीसवां प्रश्न है और अंतिम प्रश्न है, भारत में पुलिस व्यवस्था का सृजन लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया। लॉर्ड डलहौजी के समय भारत में थानों की व्यवस्था स्थापित की गई। बिल्कुल, पुलिस व्यवस्था का सृजन लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा और थानों की व्यवस्था भी स्थापित लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ही की गई। गलत है दूसरा वाला स्टेटमेंट, केवल पहला वाला सही है। तो पहला वाला कथन सत्य है। पुलिस व्यवस्था भारत में ब्रिटिश शासन का एक प्रमुख स्तंभ थी। इसका सृजन करने वाला कॉर्नवालिस था। उसने जमींदारों को पुलिस कार्यों से मुक्त कर दिया और कानून तथा व्यवस्था बनाए रखने के लिए एक नियमित पुलिस दल की स्थापना की। दूसरा कथन गलत है क्योंकि कॉर्नवालिस ने ही, वो कॉर्नवालिस ही था जिसने थानों की व्यवस्था स्थापित की थी। हर थाने का एक प्रधान होता था जो भारतीय होता था। ठीक है, हर थाने का प्रधान होता था जो दरोगा होता था और वो भारतीय होता था। ठीक है, तो दरोगा तो भारतीय को बना दिया और जो ऊंचे ओहदे थे उसमें अंग्रेज अधिकारी थे जो सिविल सर्वेंट कहलाते थे। चलिए, तो इस टॉपिक से निकलते हैं ट्वेंटी वन इंपॉर्टेंट प्रश्न। इन सभी टेस्ट की full test PDF series, full test series प्राप्त कर सकते हैं नंबर इस पर कॉल या व्हाट्सअप करके। बाकी सब्सक्राइब रखेगा Civil Services Study चैनल को। दो या तीन टॉपिक और बचे हैं, बाकी फिर कवर हो जाएगी ये ट्वेल्थ क्लास की हिस्ट्री एनसीईआरटी। धन्यवाद।